जय माता दी दोस्तों। तो आज Navratri का पहला दिन है, तो पंडित जी आने वाले हैं। तो पंडित जी के आने से पहले जो है मुझे बहुत सारी तैयारियां करनी है। वैसे ये तो कल एक दिन पहले ही मंदिर की जो है मैंने जो पूजा के बाज़ार होते हैं वो मैंने किए थे, और रात में मैं कुछ भी यहाँ मतलब सेटल नहीं कर पाई थी। कल मंदिर की साफ़ सफाई करके मैंने रख दी थी। तो आज बहुत सवेरे मैं यहाँ आई हूँ, लगभग अभी छः बज रहे हैं। तो अभी जल्दी जल्दी जो है मैं सारा सामान को अरेंज कर दूँगी, क्योंकि मंदिर के जितने पर्दे वगैरह थे मैंने सबको धो दिए थे, और जो है मूर्ति वगैरह भी मैंने निकाल दी थी, और सब जगह के आसन वगैरह भी धुल दिए थे। और मैं आसन भी ख़रीद कर लाई हूँ नया वाला, तो उसको भी यहाँ लगाना है। तो अभी मैं पहले जो है मंदिर की सफाई कर लेती हूँ और पोछा वगैरह लगा लेती हूँ। तो ये देखिए मैंने मंदिर के जो मूर्ति वगैरह थे आसन से वो उसको हटा दिया है, क्योंकि पूजा है, पंडित जी आएंगे तो हड़बड़ हड़बड़ करके जो है पूजा में लग जाएंगे, क्योंकि पूजा में काफ़ी टाइम लगता है। जो Navratri होती है, कलश लगा के बिठा के जो पूजा करते हैं उसमें बहुत टाइम लगता है। एक एक चीज़ को दिखाना होता है, बिठाना होता है, कौन सी चीज़ कहाँ पे लगेगी। आज प्रथम दिन है और प्रथम दिन माँ शैलपुत्री की पूजा होती है। तो आज नवरात्र का पहला दिन है। तो नवरात्र के पहले दिन में क्या होता है, आपको चौकी सजानी होती है। आ, वैसे मेरे मंदिर में इतनी ज़्यादा स्पेस नहीं है कि मैं माता की चौकी अलग से लगाऊं, लेकिन फिर भी मैं जो है छोटी सी चौकी है मेरे पास जिसको जो है मैं अलग से लगाती हूँ। आ, उस पर ही जो है माता रानी के जो फ़ोटो है मैं उसको लगाकर जो है पूजा करती हूँ, क्योंकि मेरे पास मूर्ति नहीं है। तो मूर्ति अभी हमारे पास फ़िलहाल नहीं है। अगर सब कुछ अच्छा रहा और माता रानी की कृपा रही है तो माता रानी की मूर्तियाँ भी आ जाएंगी। और यहाँ देखिए छत पे जो है, मेरे छत पे बहुत ही सुंदर सुंदर जो है फूल खिले हुए थे, क्योंकि अब विंटर आ गया है तो फूलों में फ्लावरिंग होनी शुरू हो गई है। पर मेरे फूल की हालत इतनी ख़राब है कि मुझे बिल्कुल भी टाइम नहीं है उसे ठीक करने का। तो ये देखिए मैंने आसन के कपड़े लाए थे, क्योंकि बोलते हैं कि ऐसे फ़ोटो वगैरह को नहीं रखने चाहिए। और कल दुकान में जब मैं गई थी इतने कलरफुल कपड़े थे कि क्या लूँ क्या नहीं लूँ ऐसा लग रहा था। तो लास्ट में मैंने डिसाइड किया कि मुझे इस बार जो है वाइट कलर के कपड़े लगाने हैं, क्योंकि येलो मैं लगा चुकी हूँ, रेड भी मैं लगा चुकी हूँ, और येलो रेड लगा लगा के एक ही जैसा लुक लगता है। तो इसलिए इस बार जो है मैंने वाइट कपड़े लेकर आई हूँ और वाइट कपड़े इस बार जो है मैं लगाऊंगी। तो मंदिर भी हमारा वाइट है तो कोई नहीं, तो भी चल जाएगा। तो फ़ोटो वगैरह भी जो है मैं लगा दूँगी। जब पंडित जी आएंगे तो वो बताएंगे कि माता रानी को किधर स्थापित करना है और उसकी स्थापना किधर होगी।
और ये सुजोग मतलब आठ नौ सालों के बाद बन रहा है। मेरी बहुत दिनों की मनोकामना जो है पूर्ण हो गई है और इसके लिए मैंने माता रानी से बहुत विनती की थी कि माता रानी मेरा संकल्प अधूरा न रहे, कि मुझे इस साल से Navratri जो है उठानी है। तो देखिए बिटिया रानी भी साथ साथ है और ये मेरी छोटी बेटी है और ये मेरे एकदम पीछे पीछे लगी रहती है। इनको काम करना बहुत पसंद है और बच्चे अगर साथ में हो ना तो बड़ा अच्छा लगता है, एक आ, अच्छी सी एनर्जी आती है काम करने में। आ, बच्चे अगर नहीं हो तो ऐसा लगता है अकेले बैठ बैठ के काम करते रहो, क्या कर रही हूँ। तो यहाँ बहुत सारे जो है अरेंजमेंट करने थे, मतलब क्योंकि पूजा में बहुत सारी जो है विधि विधान होते हैं, उनके लिए क्या क्या चीज़ लगेगा मुझे सब अरेंज करके यहाँ रख देना पड़ेगा, ताकि पूजा करते समय जो है बहुत ज़्यादा चीज़ों की जो है ये ज़रूरत अगर पड़ती है तो उसके लिए मुझे भागा दौड़ी नहीं करनी पड़े। तो मैं एक एक सामान जो पूजा में लगने वाले हैं उन सबको जो है एक जगह रख दूँगी थाल में। तो इससे क्या होगा, मुझे याद भी रहेंगे। और जब पूजा पे बैठ जाओ तो तब फिर अगर पंडित जी को कुछ चाहिए होता है तो क्या होता है कि आपको दिमाग से ही निकल जाता है कि ये चीज़ें कहाँ रखी हैं, सामने ही रखी होती है, कभी-कभी चीज़ें मिलती नहीं हैं। तो इसलिए मैं जो है सारा चीज़ कंप्लीट कर दूँगी, जो भी पूजा के भोग के सामान हैं, फल वगैरह है, सबको धुल के मैं एक जगह रख दूँगी। तो इसमें जो है जयंती लगानी पड़ती है, तो जयंती के लिए गेहूँ और जौ लगेंगे, तो उसको भी मैं जो है एक जगह अलग-अलग प्लेट्स में रख दी हूँ, ताकि इसमें से जितना लगेगा पंडित जी को, पंडित जी उतना जो है अपना ले लेंगे। जयंती का ही सबसे ज़्यादा जो है इसमें महत्व होता है। तो गेहूँ और जौ जो होते हैं उनको देख के लेना पड़ता है ताकि वो ख़राब ना हो, अच्छे दाने हों तो अच्छी जो है वो जयंती निकलेगी। और जयंती बोलते हैं जितनी अच्छी निकलती है पूजा उतना अच्छा सफल होता है, माता रानी उतनी ही खुश होती है, ऐसा कहा जाता है। तो यहाँ पर मैंने जवा फूल के भी माला मंगवाए थे, क्योंकि आज प्रथम दिन है तो माला वगैरह फूल वगैरह जो है बहुत मुश्किल से मिलते हैं। अगर और अगर लेट हो जाए तब तो और भी मुश्किल हो जाती है फूलों का मिलना। वैसे फूल हमारे घर में बहुत ज़्यादा खिलते हैं, पर माला बनाने का आज मुझे बिल्कुल भी टाइम नहीं था, तो मैंने कहा कि आज आप माला लेकर ही आ जाना, तो कल से मैं जो है माला यहाँ घर पे ही बनवा लूँगी। तो देखिए कितने सारे जो है हिबिस्कस के जो प्लांट फ्लावर हैं खिले हुए थे। अभी भी गाछ में इतनी सारी जो है फूल है कि मैंने सोचा इतने सारे फूल तोड़ के क्या करूँगी, बेकार के बर्बाद हो जाएंगे।
तो फूल वूल वगैरह भी सब ठीक ठाक करने के बाद मैंने जो है टीका लगाने के लिए चंदन वगैरह, चावल जो भी लगेंगे सब एक जगह कर दिए। प्रसाद वगैरह भी सब रखे थे क्योंकि मंदिर की सफाई की थी मैंने, तो सारे डब्बे वगैरह जितने थे सबकी मैंने धुलाई वगैरह कर ली थी। और अब जो है नीचे के जितने सारे सामान हैं मैं उनको जो है ऊपर ठीक कर दूँगी, क्योंकि नीचे जगह लगेंगे, तीन आदमी को बैठने की जगह लगेंगे। तो जब मैं बाहर निकली तो देखी कि मैंने पर्दे तो लगाने ही भूल गए थे। फिर मैं जाकर जो है पर्दे भी लगा आई और पर्दे भी मैंने लगा दिए। तो इस तरह से मेरा काम जो है लगभग जो है कंप्लीट हो गया है पूजा की। अब पूजा करना बाकी रह गया है, तो पंडित जी जब आएंगे तब मैं जो है पूजा में जाकर बैठूंगी। और माता की पूजा की जो चौकी होती है, चौकी जब लगते हैं तो बहुत सारा जो है उसमें काम होता है, माता को भोग लगाना, आरती करना। तो देखिए मैंने सारी जगह को जो है स्पेस जो है मैंने खाली कर रखा है ताकि पंडित जी आए और उसको कोई दिक्कत ना हो। सारे सामान को मैंने जो है यहाँ थाल में रख दिया है और फूल वगैरह, तिल, जौ जो भी लगते हैं पूजा में, सारे सामान को मैंने यहाँ आगे रख दिया है। और अगर इस तरह से अरेंज करके रखने से क्या होता है, पूजा करने में दिक्कत नहीं होती है, और क्योंकि पाठ करने में टाइम लगता है। और यहाँ देखिए पंडित जी भी आ चुके हैं और अभी जो है कलश का स्थापना भी हो गया है और पूजा शुरू हो चुकी है। तो पंडित जी जो है कलश वगैरह जो स्थापित कर दिए थे और माता रानी की चौकी भी जो है, माता रानी का जो फ़ोटो वगैरह था वो भी स्थापित हो चुका है। और पूजा में एक्चुअली हम दोनों ही बैठते हैं, हस्बैंड भी बैठते हैं मेरे, तो उनको भी पूजा करना बहुत अच्छा लगता है। और Navratri में तो आज की जो है पूजा पहले दिन की पूजा हो रही है यहाँ पर Navratri की, और ये पूजा जो है नौ दिनों तक होगा। तो दोस्तों वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, और अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो एक बार आप सभी को शारदीय नवरात्र की हार्दिक शुभकामनाएं, और आप लोगों की Navratri भी बहुत अच्छे से गुजरे। तब तक के लिए बाय।